नमस्कार शिक्षा मित्रों, स्वागत है हमारे YouTube channel Singh competition target class में। शिक्षामित्र एक शोक समाचार है शिक्षा मित्रों, जो कि हाथरस से आई हुई है। बहुत ही दुखदाई खबर है कि शिक्षामित्र ने खुद को गोली मार ली है और उसके चलते उनकी मौत हो गई है। समायोजन रद्द होने से शिक्षामित्र सत्यप्रकाश की आर्थिक स्थिति गंभीर हो गई थी, जिसके चलते सत्यप्रकाश ने यह कदम उठाया। सुप्रीम कोर्ट से समायोजन रद्द होने के बाद शिक्षामित्र परेशान है। प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने भी कोई राहत नहीं मिली, इसलिए आहत होकर सिकंदरा मऊ के कोतवाली इलाके के गांव नगला महारी में शिक्षामित्र ने खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली। शिक्षामित्र संगठन के प्रदेश उपाध्यक्ष सांगत शील ने बताया कि नगला महारी निवासी सत्यप्रकाश समायोजन निरस्त होने से परेशान थे, जिसके चलते उसने आज सुबह गोली मारकर आत्महत्या कर ली। उन्होंने बताया कि समायोजन रद्द होने से शिक्षामित्र सत्यप्रकाश की आर्थिक स्थिति गंभीर हो गई थी, जिसके चलते सत्यप्रकाश ने यह कदम उठाया है। उधर मृतक के परिवारजनों का रो रोकर बुरा हाल है। 25 लाख मुआवजे की मांग भी की गई है। शिक्षामित्र द्वारा उठाए गए इस कदम से पूरी तरह से वह टूट गया है। Uttar Pradesh प्राथमिक शिक्षामित्र संघ ने योगी आदित्यनाथ सरकार से मांग की है कि शिक्षामित्र की पत्नी को उनके स्थान पर नौकरी दी जाए और उनकी माली हालत को देखते हुए सरकार उन्हें 25 लाख का मुआवजा भी दे। इस घटना के बाद से यहाँ के शिक्षा मित्रों से काफ़ी रोष व्याप्त है। इस घटना को लेकर प्रदेश भर के शिक्षा मित्र सरकार के खिलाफ रणनीति तैयार कर रहे हैं। प्रदेश भर से शिक्षा मित्र एकत्र होकर हाथरस की ओर कूच कर रहे हैं, जिसके कारण प्रशासन काफ़ी परेशान है। अधिकारियों ने भी चुप्पी साध रखी है। इस घटना के बाद से जिले के अधिकारियों ने मौन साध लिया। फिलहाल थाना पुलिस मौके पर पहुंच गई है। पुलिस परिवारजनों से बातचीत कर रही है, जिससे कि यह मामला आसानी से निपटाया जा सके। इस मामले को लेकर पुलिस के अधिकारी अभी कुछ बयान नहीं दे रहे हैं। उधर इस मामले में Uttar Pradesh प्राथमिक शिक्षा मंच के आगरा के जिलाध्यक्ष वीरेंद्र छौकर का कहना है कि शिक्षामित्र साथी की मौत पर सभी शिक्षा मित्रों को गहरा आघात है। उन्होंने कहा कि योगी सरकार को सत्यप्रकाश के परिजनों को मुआवजा व मृतक आश्रित को नौकरी देनी होगी। साथ ही उन्होंने सभी शिक्षामित्र साथियों से अपील की है कि अभी लड़ाई जारी है, हार न माने, कोई भी कदम न उठाएं जिससे कि शिक्षामित्र साथियों का हौसला टूटे। अभी सभी को एक दूसरे की ज़रूरत है, यह उन्होंने संदेश दिया है। और ये बहुत ही दुखदाई खबर है जो कि शिक्षा मित्रों के लिए है। ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए इनको। चलिए देखते हैं आगे क्या हो सकता है, शिक्षा मित्र क्या क्या कदम उठा सकते हैं ताकि ऐसे ही घटना दोबारा ना हो सके। अब मेरे चैनल को Subscribe करने के लिए ज़रूर Subscribe करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।